Take control.
Audio Jungle.
Xiaomi के इवेंट के अंदर xiaomi ने अपना Mi box 4K को लॉन्च किया, तो हम देख लेते हैं उसके थोड़े से फीचर्स। और फीचर्स देखने से पहले हम लोग देख लेते हैं कि इसको सेटअप कैसे करते हैं। जैसे कि फायर बॉक्स को हम लोग सेटअप करते हैं HDMI cable के साथ, उसी तरह हम लोग Mi box को भी सेटअप करेंगे। सबसे पहले TV के साथ उसको कनेक्ट करना है, इंटरनेट के साथ कनेक्ट करना है और हमारा लाइव स्ट्रीम चालू, और कुछ ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है। और Mi box आता है हमारा एंड्रॉयड TV के साथ, और एंड्रॉयड TV के अंदर आपको बहुत सारे फीचर्स देखने मिल जाते हैं, जैसे कि 5000 से ज़्यादा गेम्स और ऐप आपको Mi box के अंदर देखने को मिल जाएगा। इन बिल्ट क्रोमकास्ट भी देखने को मिल जाएगा, जिसकी मदद से आप लोग कास्ट बहुत ही आसानी से कर सकते हो। और तो और आपको गूगल असिस्टेंट का भी सपोर्ट मिल जाएगा। और हम लोग ऑडियो की बात करें तो ऑडियो के अंदर हमको DTS 2.0 और डिजिटल आउटपुट का भी सपोर्ट मिल जाता है। और हम लोग बात करें कि हम लोगों का स्पेक्स क्या है, तो CPU हमारा है 2 गीगाहर्ट्ज़ का 64 बिट माली 450 और 2 GB का DDR3 का रैम और 8 GB का रोम। और हम लोग बात करें कि कनेक्टिविटी हमको क्या क्या मिल जाती है, तो HDMI में 2.0 का केबल मिल जाएगा और USB 2.0 का हमको कनेक्टिविटी मिल जाएगा और हमको ब्लूटूथ 4.2 का भी सपोर्ट मिल जाएगा। price की बात करें तो हम लोगों को 3500 में हमको मिल जाएगा। और आपको ऑर्डर करना हो तो ये हमको 11th मई 12 बजे से हमारी सेल चालू हो जाएगी।
Xiaomi.
तो xiaomi ने अपना दूसरा प्रोडक्ट लॉन्च कर दिया है, जिसके अंदर उन लोगों ने अपने ईयरफोन्स को लॉन्च किया है जो पहले चाइना में रोल आउट हुए थे। उनके डिज़ाइन की बात करें तो बहुत ही अच्छा दिख रहा है, पर जब तक हमारे हाथ में ये ईयरफोन्स नहीं आ जाते तब तक हम लोग नहीं कह सकते कि कितना अच्छा डिज़ाइन किया गया है। और इन लोगों ने अपने फीचर में ये भी कहा है कि जो बैकग्राउंड नॉइज़ है उसको भी ये बहुत ही अच्छी तरह से रिड्यूस कर देता है। ये गूगल असिस्टेंट, एलेक्सा और सीरी के साथ भी बहुत ही अच्छे से सिंक्रोनाइज़ कर जाता है। और इनके नए एयरपॉड्स के अंदर हम लोगों को बहुत से अलग अलग फीचर्स भी देखने मिल जाते हैं। अगर हम लोग बैटरी की बात करें तो 14 घंटे की हमको केस के अंदर बैटरी मिलती है। और हम लोग ईयरफोन्स की बात करें जो हम लोग केस के अंदर बिना रखे सिंगल चार्ज पे हम लोगों को वो 4 घंटे का बैकअप दे देती है। तो बहुत ही बढ़िया।
एंड्रॉयड के साथ तो बहुत ही अच्छे से पेयर हो ही जाता है, और तो और वो आईफोन के साथ भी बहुत ही अच्छे से पेयर हो जाता है। और टच सेंसेस की बात करें तो उन्होंने टच सेंसेस भी बहुत अच्छे से दिए गए हैं। तो हम लोग ओवरऑल इसमें देख लेते हैं तो हम लोगों को 12 nm का डायनेमिक ड्राइवर भी मिल जाता है। price की बात करें तो हमको 4500 में मिल जाता है। तो बस आज के वीडियो में इतना ही। अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो और पहले के वीडियोस देखने हो तो देख लो।